आज हम लोग बात करेंगे फ्रॉड के बारे में, जो कि section 17 of the Indian Contract Act में डिफाइंड है। इससे पहले की दो वीडियोस में मैंने आप लोगों को बताया था कॉर्शन के बारे में और अनड्यू इन्फ्लुएंस के बारे में। I hope आप लोगों को वो दोनों टॉपिक समझ में आ गए होंगे। जिसने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज जाकर के वो वीडियो जरूर देख लेना। अब हम लोग बात करेंगे फ्रॉड के बारे में, जो कि जैसा कि मैंने बताया सेक्शन 17 में डिफाइंड है। तो क्या कह सकते हैं फ्रॉड से हमें सिंपल सी बात समझ में आती है कि फ्रॉड का मतलब है कि किसी ने किसी के साथ चीटिंग करी है। वही यहाँ पे लिखा है deceiving someone is considered as fraud. कोई किसी को चीट कर गया, कोई किसी से झूठ बोलकर या चीटिंग में कॉन्ट्रैक्ट में उसको एंटर करवा दिया, तो हम उससे कहेंगे कि फ्रॉड हुआ है। इसे हम एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लीजिए ए ने बी से कहा कि तुम मेरा घोड़ा खरीद लो ताकि तुम्हारी जो फार्म है उसमें तुमको हेल्प मिल सके, और ये जो मेरा घोड़ा है इसको तुम आराम से फार्म में यूज कर सकते हो, ये जो मेरा हॉर्स है इसे तुम आराम से फार्म में यूज कर सकते हो, ये फार्म के लायक है। तो भाई जब ए ने बी से ऐसा कहा तो बी ने उसकी बातों में आकर के खरीद लिया, दोनों लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो गए। लेकिन यहाँ पर ए को पता था कि उसका जो हॉर्स है वो लेम है और उसे हम लोग उसे बी यूज नहीं कर सकता फार्म में, लेकिन उसने ये बात उसको नहीं बताई, उसने उससे झूठ बोल दिया कि तुम यूज कर सकते हो। इसको क्या कहेंगे हम लोग? इसको हम ये कहेंगे कि ए ने डेलिबरेटली बहुत ही ज्यादा गंदी तरीके से बी को डिसीव किया, चीटिंग की उसके साथ। This is what we called fraud. इसे हम लोग कहते हैं फ्रॉड। अब हम और भी कुछ चीजें समझ लें। मान लीजिए जो हमारी बैंक से जो कॉल्स आती हैं क्रेडिट कार्ड के लिए, या जो जिसमें वो आजकल नहीं पहले से ही बोल देते हैं कि अगर कोई आप सीवीवी मांगे या कार्ड नंबर मांगे तो आप लोग प्लीज उसे मत दीजिएगा। लेकिन जो लोग ये गलती कर देते हैं, कार्ड नंबर या सीवीवी दे देते हैं सामने वाले की बातों में आकर के, तो उनके साथ भी फ्रॉड होता है। यही बात है, सिंपल सी बात है कि फ्रॉड का मतलब होता है चीटिंग करना। अब जैसे कभी कभी ऐसा होता है, बीच में ये सब केसेस सुनने को मिल रहे थे कि ऑनलाइन हमने मोबाइल फोन ऑर्डर किया, मोबाइल फोन की जगह हमें रिन, जो साबुन की जो बट्टी होती है, या हम ये कहें कि वो जो साबुन होता है वो मिला। जब हमने डिब्बा खोला तो उसमें हमें साबुन मिला फोन की जगह पर। तो ये क्या किया कंपनी वालों ने, कोई भी कंपनी हो सकती है भाई, ऑनलाइन शॉपिंग साइट पे कुछ कोई भी हो सकता है, क्योंकि बहुत ज्यादा मामले उस वक्त सुनने को मिल रहे थे कुछ समय पहले तक। तो इसमें हम लोग क्या कहेंगे कि ऑनलाइन शॉपिंग साइट ने हमारे साथ फ्रॉड किया, क्योंकि जो हमने जिस तरीके से ऑर्डर किया था, जो जो हमने ऑर्डर किया था वो मोबाइल फोन ऑर्डर किया था, मोबाइल फोन की जगह पर उन्होंने हमको साबुन दिया, तो ये भी हम कहेंगे कि फ्रॉड होता है। तो फ्रॉड बहुत ही ज्यादा सिंपल सी चीजें समझने वाली बात ये है।
याद रखने वाली चीज़ क्या है कि फ्रॉड जो है वो सेक्शन 17 में डिफाइंड है और एक बात हमेशा याद रखिए कि अगर आप किसी भी चीज़ को हिंदी में बहुत ही ज़्यादा आसानी से समझ रहे हैं या समझ ले रहे हैं तो इंग्लिश में आप लोग उसे अपने आप से लिख सकते हैं। तो जब भी कोई बात अगर लिखी है, चाहे वो इंग्लिश में लिखी हो, चाहे अगर ऑब्वियस सी बात है, अगर इंग्लिश में लिखी है तो प्लीज़ उसे पहले हिंदी में समझने की कोशिश करिए। जब आप उसे हिंदी में अच्छी तरीके से समझ जाएँगे तो चीज़ें अपने आप याद हो जाएँगी। तो इसीलिए मैं आप लोगों को कोशिश करती हूँ कि थोड़ा सा हिंदी में ही ज़्यादातर बातें समझाऊं। तो अगर I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि फ्रॉड का मतलब क्या होता है। एक बार फिर से मैं ये बात रिपीट कर दूँ कि फ्रॉड का मतलब होता है कि किसी को चीट करना, किसी के साथ चीटिंग करके आपने उसको किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करवा दिया। मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल्स भी दे दिए और आप लोग खुद भी एग्जाम्पल्स फ्रेम कर सकते हैं। अपने दिमाग में जब आप सोचेंगे तो आप लोगों को अच्छी तरीके से और फ्रॉड का मतलब समझ में आ जाएगा। फ्रॉड कौन से सेक्शन में डिफाइंड है Indian Contract Act में? सेक्शन 17 में। तो आज की इस वीडियो के लिए सिर्फ़ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much और अगर किसी और टॉपिक पे आप लोग वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।